प्रवक्ता बोले तो बीच में मैं हस्तक्षेप ना करूं, पर आपने बात ही इतनी बड़ी कह दी कि मुझे समझ में नहीं आया। मैं जानना चाहता हूं कोई सेटिंग बैठी है क्या गांधी परिवार की मोदी जी के साथ में? क्योंकि आपने बताया कि अगर प्रियंका गांधी चुनाव लड़ती ना तो नरेंद्र मोदी संसद में नहीं पहुंचते। और कांग्रेस तो अरसे से बता रही है, वो खड़गे जी जो है वो बोल चुके हैं जब तक मैं नरेंद्र मोदी जी को नहीं हटा दूंगा तब तक मैं नहीं जाऊंगा। तो मैं समझ नहीं पाया, जब प्रियंका गांधी में क्षमता थी नरेंद्र मोदी जी को चुनाव हरा देने की, और आप लोग देश के लिए बड़ा जरूरी बताते हो कि नरेंद्र मोदी जी से देश को मुक्ति दिलाना है, तो आपने प्रियंका गांधी को लड़ाया क्यों नहीं? ये देश के साथ इतना बड़ा खिलवाड़ सुरेंद्र राजपूत जी आपने और आपकी पार्टी ने क्यों किया? नरेंद्र मोदी को संसद से रोकने का जब आपके पास में हुनर था, औजार था, हथियार था, तो आपने चलाया क्यों नहीं? क्या सेटिंग बैठी थी आपकी ऐसी भाजपा के साथ, मोदी जी के साथ, जो आपने ये अपना तुर्क का इक्का चला नहीं?
अरे पंडित जी, इतना मत उत्साहित होइए, गले की नस फट जाती है, बीपी हाई हो जाता है। हमसे गलती हो गई, नहीं करनी चाहिए थी गलती, लड़ा देना चाहिए था। आपकी बात से हम सहमत हैं, पूरी तरीके से सहमत हैं, लड़ा देना चाहिए था। गलती हो गई, कभी कभी चूक हो जाती, इसको चूक मान करके माफ कर दीजिए, अगली बार नहीं होगी।
जी
इस चीज को जान लीजिए आप। ये अब चूक हो गई, हमने मान ली, तो हम इसमें बहस करते ही नहीं। आप वैसे भी विद्वान हैं तो हम आपके सामने तो वैसे ही नतमस्तक रहते हैं।
जी।
तो चूक हो गई, चूक आगे से नहीं होगी ये चूक। लेकिन ये बात अपने आप में सच है कि जितने वोटों के अंतर से नरेंद्र मोदी जी ने बनारस में जीत उत्पन्न की है, एक लाख बावन हजार के आसपास का उनका अंतर रहा है वोटों का, तो आप भी इस बात को मानेंगे, भले ही आप सार्वजनिक रूप से न कह पाए, आपकी अपनी कोई, चूंकि पत्रकारों की अपनी एक वो रहती है, मजबूरी रहती है, कि प्रियंका गांधी जी के आने के बाद एक लाख वोट तो कम से कम बढ़ ही जाता, नरेंद्र मोदी जी पचास हजार वोट से बनारस में चुनाव हारते। इस बात को तय है। जब अजय राय जी ने उनके नाको चने चबवा चबवा दिए, पहले सात आठ राउंड अजय राय जी आगे थे और उसके बाद नरेंद्र मोदी जी साम दाम दंड भेद, गुजरात से पता चला जहाज से ये आया फलानी चीज आ, उसके बाद पता नहीं कौन कौन से अनुप्रिया पटेल जी और सत्ताईस सत्ताईस दागी एमएलसी, चाहे वो मैं नाम लेकर के कहता हूं, चाहे वो विनीत सिंह जी हों, चाहे, चाहे वो ब्रजेश सिंह जी हों, चाहे वो चुलबुल सिंह जी हों, ये सारे के सारे लोगों को लगाया हुआ था इन लोगों ने। उसके बाद एक लाख बावन हजार से जीत पाए थे। अगर श्रीमती प्रियंका गांधी जी बनारस से चुनाव लड़ती तो नरेंद्र मोदी जी वास्तव में लोकसभा में नहीं होते, ये मैं आपको बता रहा हूं।
अच्छा, एक बात बताइए, गलती आपसे केवल बनारस में चुनाव प्रियंका गांधी को नहीं लड़वाया इसी के संदर्भ में हुई, या सुरेंद्र राजपूत जी जब ईमानदारी के साथ बोलने पर आई गए हैं तो ये भी मानते हैं कि प्रियंका गांधी को लोकसभा भेजने के संदर्भ में भी पार्टी ने गलती कर दी, 20 साल पहले उतार देना चाहिए था?
20 साल बाद उतार रहे हैं। प्रियंका गांधी को चुनाव प्रचार करते हुए 35 साल हो गए, चुनाव लड़ने की पात्रता पाए हुए तकरीबन तकरीबन उन्हें 25 साल हो गए, पर पार्टी अब फैसला ले रही है कि उन्हें लोकसभा में होना चाहिए। सुरेंद्र राजपूत जी अभी भी मानते हैं कि प्रियंका गांधी के साथ जितनी संभावनाएं जनता देखती थी, पार्टी कार्यकर्ता देखते थे, जिस तरीके से उनमें उनकी दादी इंदिरा गांधी का अक्स दिखाई देता था, पार्टी ने गलती की, लेट उतार रहे हैं, देरी से उतार रहे हैं, इसके लिए भी आपको खेद है, शर्मिंदगी है।
भाई आप इतना लंबा आप बोलते हैं, हाँ आप इसका भी जवाब सुन लीजिए, बहुत ईमानदारी वाला जवाब है, आप भी जानते हैं जवाब को हिमांशु भाई। इसका जवाब यह है कि हम तो 25 साल से कह रहे हैं प्रियंका गांधी जी से कि आप चुनाव लड़िए, पार्टी भी कह रही है कि आप चुनाव लड़िए, लेकिन श्रीमती प्रियंका गांधी जी ने स्पष्ट कहा था 25 साल पहले भी और अभी भी उन्होंने कहा था, 10 साल पहले भी कहा था कि मैं सक्रिय राजनीति में तभी आऊंगी जब मेरा छोटा बच्चा 16 साल से ऊपर का हो जाएगा। दो बच्चे हैं उनके, एक बेटी है एक बेटा है। उन्होंने जब वो बहुत स्पष्ट रूप से परिवार की जिम्मेवारी पूरी करके ही चुनावी राजनीति में आना चाहती थी, सक्रिय राजनीति में आना चाहती थी, ये इच्छा उन्होंने स्पष्ट रूप से व्यक्त की थी कि जब मेरे बच्चे बड़े हो जाएंगे तब मैं चुनावी की राजनीति में आऊंगी, और ये उन्होंने अपना वादा पूरा किया। 2017 के बाद उत्तर प्रदेश में वो प्रभारी के रूप में आई, तो सक्रिय राजनीति में तभी आई जब उनके छोटा बच्चा जो है वो 16 साल।